आपने कई बार बारिश के समय आस्मान से ओले गिरते हुए अवशे देखा होगा लेकिन यूपी से एक चौकाने वाला मामला अब सामने आया है ये खबर पुर्वी उत्तरपदेश के भदोगी जिले की है जहां सोंबार को तेज हवाओ के साथ बारिश में आस्मान से मचलिय को गिर्टा देख वहां के लोग काफी हैरान भी हो गए भधोगी के कंदिया फार्टक स्तेत्थ यादब बस्ती के पास सोंबार को बारिश के साथ मेशें ने से लोग काफी जज़्या जा सके गाउवालों का ऐसा कहना है कि खेत छट समेत सभी स्थानों पर मचलिया गिरी थी इस दौरान पूरे इलाके में करीब 50 किलो मचली उठाई गई लेकिन उनके जहरीले होने के आशंका से और किसी अनुहुनी के डर से लोगों ने उसे तालाव और गढ़ों में फेक दि हाला कि विज्ञानिक ऐसा कहते हैं कि कभी-कभी समंदर या नदी के आसपास जब चक्रवाती हवाई बहती है तो उससे मचलिया भी नदी के साथ हवा में बहने लगती है इसी के कारण कई बार बारिश के समय आसमान से मचलिया गिरती होई दिखाई देती है और यही कारण है कि यूपी के भदोही जिले में भी आसमान से मचली गिरने की जो ख़बर है वो सामने आई है मगर इस ख़बर से जो गाउवाले हैं वो काफी ज्यादा है वो समझ नहीं पाने कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि बारिश के समय आसमान से पानी के अलावा मचली भी टपकने कर दो कर दो ख ACLU समाना से कि अर्बर बारिक वेले मह थचाले हैं वघर हैं जरक के वो ख़बर से खपकंणीю फवोरने काम वो Selbstव. क्वद्ट को खभंड़ branded झाली आसमान आखिर से च争त कूरस्ट में वो खवंश. कि आफ इस पूरे ख़बर को लेकर क्या सोचते हैं कि आपने भी कभी आसमान से मचलियों को गिरते बेर देखा है अगर आपने देखा है या नहीं भी देखा हो जो भी आपकी राई है इस पूरे ख़बर को लेकर आपकी राई को हमारे साथ आप अवश्य कॉमेंट बॉक्स में आकर शियर करें लेकिन जाने से पहले हम आपसे एक अफिल करना चाहते हैं कि अगर अभी तक आपने कोवीड-19 वेक्सीन की डोज नहीं लिए तो खृपा करके वेक्सीन की डोज लें अपने आपको और अपने परिवार को इस खतरना कोर्णा महामारी से सुरक्षिर रखें तब तक के लिए आप सभी को हमारा धन्यवाद